Hello viewers, welcome to my channel seven solution. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो भी Finance लॉक फ़ोन है उसे किस तरह अनलॉक किया जाए और क्या प्रॉब्लम्स Finance लॉक फ़ोन में आपको देखने मिलती है। फर्स्टली जो Finance लॉक फ़ोन होते हैं वो जो है एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिवेशन आपका लेते हैं। आप जो भी है Finance लॉक का जो भी जिस तरह जिस सर्विस से आपका लॉक फ़ोन लॉक किया गया है वो एप्लीकेशन को आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते और वो जो एप्लीकेशन है आपकी डिवाइस में मॉनिटर कर सकता है और वो एक्सेस कर सकता है, उसके पास फुल्ली एक्सेस होता है आपके फ़ोन का। They can change your wallpaper, वो आपका वॉलपेपर चेंज कर सकता है, कॉन्टैक्ट्स देख सकता है, आपकी गैलरी एक्सेस कर सकता है और बहुत सारी चीज़ें। इतना है कि आपका फ़ोन फुल्ली कंट्रोल वो कर सकता है। अगर आप ईएमआई पे नहीं करोगे तो वो फ़ोन लॉक भी कर सकता है और ऑटोमेटिक वॉलपेपर सेट भी कर सकता है वो आपको कंफर्मेशन के लिए, रिमाइंडर देने के लिए। सो, इसमें प्रॉब्लम ये आता है कि आप अपने फ़ोन का कुछ लोग जो है डेवलपर मोड यूज़ करते हैं मॉक लोकेशन के लिए, या फिर दूसरे कोई एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं जिसके लिए डेवलपर मोड की रिक्वायरमेंट होती है ऑन की। तो आप अपने फ़ोन का डेवलपर मोड ऑन नहीं कर सकते, ये एक प्रॉब्लम आता है। और दूसरा एक प्रॉब्लम आता है कि आप अपने फ़ोन को, अगर आपका फ़ोन स्लो हो रहा है या फिर आपके फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम आ गया है, कुछ एरर्स आ रहे हैं, ऑटोमेटिक जो है रीस्टार्ट हो रहा है, तो आप अपने फ़ोन को रीसेट नहीं कर सकते। बाय डिफ़ॉल्ट वो ऑप्शन आपका फ़ोन जो है क्रेडिट लॉक होने की वजह से जो भी आपका फाइनेंसर है वो उस वजह से वो जो है सिक्योरिटी रीज़न आपका जो है factory all reset, reset all settings, ये वाले ऑप्शन जो है डिसेबल होते हैं। अब यहाँ स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ये एक डिवाइस है जिसमें देखिए आप यहाँ पे जो है device managed manage by admin लिख के आ रहा है। जो भी आपका डिवाइस होता है, जो भी Finance लॉक होगा, वो एडमिन के थ्रू मैनेज किया जाता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे ये एक फ़ोन है, ये कस्टमर का फ़ोन था एक, ये लॉक हो चुका था, ये भी सक्सेसफुली अनलॉक हो गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कुछ ही ऑप्शन सिर्फ आप यूज़ कर सकते हो, इसके अलावा इस स्क्रीन पे आप कुछ नहीं कर सकते, ना आप दूसरे कोई अदर एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हो। हाँ, सिर्फ आप पे पे क्लिक करोगे तो आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम पेमेंट करने के लिए यूज़ कर सकते हो। अभी दूसरा एक हैंडसेट देखिए आप, ये वाला एक हैंडसेट है, सेम ये भी लॉक है, इसको भी अनलॉक करवा दिया, ये भी अनलॉक हो गया। ये एक हैंडसेट है, ये भी लॉक था, इसे भी अनलॉक करवा दिया। ये एक हैंडसेट था, ये एक हैंडसेट आप देख सकते हैं कि डिवाइस एडमिन में जाने के बाद <clears throat> जो है यहाँ पे deactivate this admin device admin app, ये ऑप्शन ऑटोमेटिकली डिसेबल होता है आपके फाइनेंसर एप्लीकेशन से। यहाँ पे जो फाइनेंसर है TVS Credit है, आप यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं, your admin can monitor and manage apps and data associate of this device include setting permission, corporate access, network activity and this device location information. This phone is enrolled with the service plan provi- provided by TVS Credit under the terms and condition agree by you. Uh, जब भी आप फ़ोन परचेज़ करते हो, न्यूली फ़ोन लेते हो, जैसा कि आपने TVS Credit पे फ़ोन लिया और बहुत सारे अलग-अलग फाइनेंस मार्केट में आ चुके हैं, फाइनेंस के एप्लीकेशन आ चुके हैं जो कि एक सिक्योरिटी रीज़न से फ़ोन में पहले से ही एक क्यू आर कोड स्कैन करके एप्लीकेशन को प्री इंस्टॉल करके देते हैं। अगर आप ई एम आई उनका ड्यू करते हो या टाइमली पे नहीं करते तो वो आपके फ़ोन को लॉक करते हैं और जैसे ही आप ई एम आई पे करते हो तो आपको वो जो है फ़ोन अनलॉक करके दे देते हैं। बट लेकिन जब तक भी आपका जो भी छः महीने का प्लान है, बारह महीने का प्लान है, वो ख़त्म नहीं होता, ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में ही रहेगा। ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में ही रहता है और ये इतनी चीज़ें आपकी परमिशन एक्सेस कर सकता है। तो मैं इस वीडियो में आपको क्लियरली बताऊंगा कि आप इसे कैसे डिलीट कर सकते हैं और आप कैसे इस एप्लीकेशन को कम्प्लीटली अपने फ़ोन से रिमूव करवा सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं आप, ये भी एक फ़ोन था, ये भी एक फ़ोन लॉक हो गया था, इसे भी अनलॉक करा दिया। यहाँ पे देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, यहाँ पे जो है अनलॉक करने के लिए एक पिन की रिक्वायरमेंट मांग रहा है। ये भी एक फ़ोन था कस्टमर का और ये भी एक Finance लॉक फ़ोन है, देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, ये भी एक Finance लॉक फ़ोन है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। ये जो है फाइनेंसर जो है मैजिक लॉकर, मैजिक लॉकर एक सर्विस है जो रिकवरी के लिए, ब्लॉक करने के लिए यूज़ करने यूज़ होती है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं एब्सोल्यूट मैजिक लॉकर लिखा हुआ है यहाँ पे। ये भी एक डिवाइस है, ये भी अनलॉक हो गया, ये कस्टमर का फ़ोन था। और आप देखेंगे जो भी आपका फाइनेंस डिवाइस होता है वहाँ पे नोटिफिकेशन में एक आपको नोटिफिकेशन शो होता है, this device belong to finance by device financer. अगर आप किसी को अपना फ़ोन सेल कर रहे हो, आपको कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गई तो भी आपका कोई फ़ोन परचेस नहीं करेगा क्योंकि आपका फ़ोन Finance लॉक है और आप अगर ई एम आई पे नहीं करोगे तो वो कभी भी लॉक हो सकता है। तो इसका कंप्लीट सोल्यूशन क्या है, कैसे एप्लीकेशन को हटाना है, कैसे ये सारी चीज़ें करना है, तो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। वीडियो देखते रहिए आप।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं वीवो का एक हैंडसेट है मेरे पास, वीवो वी ट्वेंटी फाइव प्रो। अब जैसे ही आप अगर इसका डेवलपर मोड ऑन करने की कोशिश करते हैं तो आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन देखने मिलता है। आप जैसे ही बिल्ड नंबर पे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे blocked by your admin I T admin, this phone Android by the service plan. तो ये भी, ये एरर, ये वाला जो नोटिफिकेशन है वो भी कंप्लीट रिमूव हो जाएगा। आप इजीली एक्सेस कर सकते हो अपना डेवलपर मोड, आप अपने फ़ोन को नॉर्मल जैसे यूज़ कर सकते हो और आप जो है फ़ोन को रीसेट भी कर सकते हो। रीसेट वाला भी ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। आपका जैसा फ़ोन न्यू न्यू होता है, नॉर्मल फ़ोन्स जैसे होते हैं, वैसे ही आप अपने फ़ोन्स को यूज़ कर सकते हो। अभी आप देखेंगे, मैंने पिछली वीडियो में मैंने बताया था एक फ़ोन अनलॉक करके, फ़ोन अनलॉक करवाया था एक कस्टमर का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे लोगों के कमेंट्स हैं, बहुत सारे लोगों के मैसेजेस हैं फ़ोन को अनलॉक करवाने के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं, चाहे ओप्पो, वीवो कोई भी हैंडसेट हो, अनलॉक हो जाएगा। आपको मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूँगा। मैं कॉल रिसीव नहीं कर सकता क्योंकि मैं बहुत सारे कॉल्स आते हैं और बिज़ी होता हूँ, तो आप मैं जो नंबर दूँगा उस पर आप व्हाट्सअप कर लेना, व्हाट्सअप पे अपना मॉडल नंबर भेज देना और आपका फ़ोन सक्सेसफुली अनलॉक हो जाएगा।